rajasthan में अभी और तेज गर्मी की शुरुआत 25 मई से होने वाली है। मौसम विभाग ने 20 जिलों के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। इन जिलों के दिन के साथ साथ रात में भी तेज गर्मी रहने की संभावना है। इस दौरान तापमान सैंतालीस डिग्री सेल्सियस या उससे ऊपर पहुँच सकता है। मौसम विभाग ने आज जयपुर, टोंक, अजमेर और इनके आसपास के जिलों में दोपहर में धूल भरी हवा चलने और कहीं-कहीं हल्की बारिश या बूंदाबांदी की संभावना जताई है। इससे पहले सोमवार को राज्य के अधिकांश जिले भीषण गर्मी से तपे। पिलानी, कोटा, बाड़मेर, फलोदी, चूरू, श्रीगंगानगर, धौलपुर, बारां, डूंगरपुर, हनुमानगढ़, फतेहपुर और करौली में अधिकतम तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से ऊपर दर्ज हुआ। सबसे ज्यादा गर्मी श्रीगंगानगर में रही, जहां का तापमान 46.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। दोपहर में तेज गर्मी के दौरान जयपुर, दौसा, अलवर, अजमेर, सीकर में कुछ समय के लिए हल्के बादल छाए रहे। कहीं-कहीं हल्की धूल भरी हवा चली और कुछ स्थानों पर हल्की बूंदाबांदी भी हुई, लेकिन गर्मी से कोई खास राहत नहीं मिली। मौसम केंद्र जयपुर ने जयपुर, अजमेर, नागौर, दौसा, भरतपुर, करौली, धौलपुर, टोंक और सवाई माधोपुर में अगले कुछ घंटों में धूल भरी हवा चलने और कहीं-कहीं हल्की बारिश या बूंदाबांदी की संभावना जताई है। जयपुर, अजमेर, सीकर, टोंक, दौसा, सवाई माधोपुर में सुबह से आसमान बादलों से घिरा हुआ है। कल rajasthan के पूर्वी हिस्सों में शहरों के तापमान में थोड़ी गिरावट रही। कोटा, जयपुर, अजमेर, करौली, बारां, अलवर, भीलवाड़ा में अधिकतम तापमान एक से 1.5 डिग्री सेल्सियस तक गिर गया। अजमेर में तापमान 43.5, भीलवाड़ा में 43.2, अलवर में 44.8, जयपुर में 42.2 और कोटा में 45.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। वहीं पश्चिमी rajasthan के बाड़मेर में 46.1, जैसलमेर में 44, जोधपुर में 44.6, फलोदी में 46, बीकानेर में 44.8, चूरू में 45.5 और जालोर में 47.7 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज हुआ।